दुनिया भर में पूरब के मैंचेस्टर के नाम से प्रसिद्ध शहर कानपुर अपनी अनूठी विरासत, संस्क्रती और धरोहर के साथ वर्षों से आकरशन का केंद्र रहा है। भारत के स्वर्णिम आभा मंडल की ये ऐसी धर्टी है जिसने देश की स्वाधीनता के सपनों को सीचा, ग्यान की गंगा को रह दिखाई, क्रांथी की अलग को आभा में किया और विचार की धन संपदा को अंतियोदे तक लाने का सपना साकार किया। यहां की ग्यान संपदा ने दुनिया को एकात्म मानववाती दिक्षा से संचित तो किया ही है, साथ ही युगांत कारी पत्रिकारिता की आकांशाएं भी पल्लवित की है। अफ्तरन के ही इस प्रवाव में अगर शेहर के सबसे प्रभावशारी प्रतीक को देखा जाए, तो निस अंदे यहां का छत्रपती शाहुजी महराज विश्विद्याले हम सभी की सराखो पर है। ज्यान प्रतिपा विचार और दर्शन के साक्षात हस्ताक्षर इस विश्विद्याले के नामधारी रहे है। ज्यान प्रतिप्ट प्रति को देखा जाए, निद सबस्विद्याण बाले हम रहे है। झाल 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 यहां के उपाधी धारक समाज में अपनी विशिष्ट पहचान के साथ संस्थान का नाम भी रोशन कर रहे हैं। सारुभामिक उत्थान के लिए नित नए साज़ा प्रयास, जी तोड महनत एवं नवाचार के लिए प्रतिबध विश्विध्याले को वर्तमान स्वरूप माननिय कुलपती प्रोफेसर विने कुमार पाठक की सोच का परिणाम है। जिन्होंने अपनी दूर द्रश्टी कुशल नेत्रत्व छमता एवं विचार शीलता से विश्विध्याले की एतिहासिक स्वरूप को तो बनाए रखा ही साथ ही उसे आधुनिक तक्नीक कौशल के समन्वे से जोड़ दिया है। समाजो प्योगी पहल जन जागरण की विश्यों के साथ साथ विश्विध्याले ने जन सरुकार के अंगिनत विश्यों पर जागरुकता अभियान, कारिक्रम, संगोष्टी, नवाचार के माध्यम से अपनी महती भूमिका निभाई है। एक किराय के भवन से अपना सफर शुरू करने वाला यह विश्विध्याले अपने शैशवकाल से मुक्त होकर नित नए आसमान को छूने के लिए प्रतिबद्ध है। हम सभी के लिए यह गौरफ का शण है कि ज्यान दर्शन की इस विरासत के 57 वे इस्थापना दिवस पर हम इसके साक्षी बन रहे हैं। इस उत्सव के रंग में हम विश्विध्याले परिवार के उन सभी शिल्पकारों को प्रडाम करते हैं जिनके अधक प्रयास से यह आज अपनी आभा पिखेर रहा है।